हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ चने की दाल से बनने वाली ये मज़ेदार सब्ज़ी, जो कि राइस के साथ खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी चने की दाल की सब्ज़ी। इस सब्ज़ी के लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसके बाद एक कप लेंगे हम चने की दाल। अगर मैं आपको ग्राम में बताऊं तो ये लगभग 200 से 250 ग्राम के बीच में है। तो आप 200 से 250 ग्राम चने की दाल ले लीजिए, उसे एक बाउल में डाल दीजिए। उसमें आप पानी डाल के उसे अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। हम इसे 2 से 3 पानी धो लेंगे ताकि इसकी जो गंदगी है वो निकल जाए। हाथों से हम अच्छी तरह से इसे मसल कर धोएंगे ताकि जितना भी ऊपर में हो सकता है पाउडर लगा हो, गंदगी लगी हो, वो निकल जाए। और इस तरह से देखिए, जब साफ़ पानी आए तो हम इतना धोना है, इतना धो के रख देंगे। 4 से 5 घंटे हम इसे भिगोने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, अब पूरे 4 घंटे हो चुके हैं। 4 घंटे मैंने इसे भिगाया है पानी में। काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, ये देखिए बहुत ही आसानी से टूट रहा है, हाथों से तोड़ रही हूँ तो। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से खिला खिला दाल हो चुका है हमारा पानी में भीग के। अब फाइनली हम एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और इस चने की दाल को हम उसमें डाल देंगे। चने की दाल तो हो गई, इसके अलावा हम इसमें डालेंगे 1.5 इंच के लगभग अदरक छोटे टुकड़ों में, और हरी मिर्च डालेंगे 1 से 2, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कितना तीखा चाहिए। 4 से 5 अब लहसुन की कली डाल लीजिए, ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके अलावा आधी छोटी चम्मच हम जीरा डाल लेंगे। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच खरा धनिया, साबुत धनिया। तो इन सभी चीज़ों को हम इसमें डाल लेंगे मसालों को, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। मसालों को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम इसका बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे, बिल्कुल बारीक स्मूथ पेस्ट। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेस्ट जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है चने की दाल वाली मसाले के साथ। तो ऐसा ही पेस्ट हमें चाहिए। अब क्या करना है, अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे लगभग 1 से 1.5 चम्मच 2 चम्मच तेल। आप कोई भी तेल जो यूज़ करते हैं डेली खाने के लिए वो तेल आप डाल सकते हैं। मैंने सरसों का तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसमें हम एक छोटा चम्मच डालेंगे सरसों, सरसों का दाना। जब वो चटक जाए, ये देखिए, उसके बाद हम डालेंगे इसमें जीरा। फ्रेंड, सरसों टाइम लेता है चटकने में, इसलिए हम उसको पहले डालते हैं और जीरा बाद में। जीरा और सरसों अच्छी तरह से रेडी हो चुका है, चटक चुका है। तो फाइनली इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी का डालेंगे। तेल में हल्दी डालने से बहुत अच्छा कलर आता है। इसे स्पैचुला से एक बार मिक्स कर लेंगे। तो अब देखिए हल्दी भी पक चुका है। तो फाइनली इसमें 1 से 1.5 गिलास पानी डाल देंगे, बिल्कुल सादा पानी डालना है। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पानी को थोड़ा सा हम बॉईल होने देंगे, गर्म कर लेंगे।
पानी जैसे ही गर्म हो जाए उसमें हम ये पेस्ट डाल देंगे। जो हमने चने की दाल वाली पेस्ट बनाई है, मसाले डालकर उस पेस्ट को हम पानी में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद ये जो ग्राइंडर में थोड़ा बहुत लग जाता है दीवालों में, तो उसे भी थोड़ा सा पानी से खंगाल के इसमें पानी को डाल देंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे स्पैचुला से। पानी के साथ बिल्कुल मिक्स करना है इस पेस्ट को। ये देखिए इस तरह से पेस्ट अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है पानी में। तो अब इसमें एक छोटा चम्मच हम नमक का डालेंगे टेस्ट के लिए। टेस्ट के अनुसार आप इसे डाल लीजिए। मिक्स करते रहिए। जैसे जैसे ये गर्म होगा, ये जो पेस्ट है बिल्कुल ही हलवा की तरह ये देखिए गाढ़ा होते जाएगा, धीरे धीरे थिक होता जाएगा जैसे जैसे ये पकेगा। तो हमें इसे अच्छे से इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप इसे बीच में छोड़ देंगे तो वो कढ़ाई के बेस में चिपक जाएगा और ये जो हमारा पेस्ट है वो इवन नहीं बनेगा, मतलब एक जैसा नहीं होगा, गुठलियाँ पड़ जाएंगी इसमें। तो ये देखिए इस तरह से आप स्पैचुला से जिस भी चीज़ से आप चलाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, आप कंटिन्यू इसे चलाते रहिए। मेरा बस यही कहना है कि आप इसे बस कंटिन्यू चलाते रहिए, धीरे धीरे मीडियम फ्लेम पर पकाइए, लो या फिर मीडियम फ्लेम पर पकाइए। हाई फ्लेम पर अगर आप पकाएंगे तो ये कढ़ाई में चिपक जाएगा। आप देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल अब थिक हो रहा है, गाढ़ा हो रहा है। ये सभी तरफ से अच्छी तरह से थिक हो जाएगा। फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पेस्ट हलवा जैसा जो रेडी हो गया हमारा चने की दाल का जो मैंने पेस्ट बनाया था उसका, तो आप इसे बेसन से भी बना सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा था सेम प्रोसेस लगेगा। बेसन को हमें सिर्फ पानी में घोलना होता है। अब ये देखिए ये धीरे धीरे थिक हो रहा है, आप देख सकते हैं स्पैचुला से गिर भी नहीं रहा है। तो ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट करने में तीन से चार मिनट, मैक्सिमम पाँच मिनट आपको लगेंगे अगर आप इतना ही कम पानी यूज़ करेंगे इसमें। और ये अच्छी तरह से बिल्कुल पक भी जाता है। ये देखिए कंटिन्यू हम इसे चलाते रहेंगे ताकि स्मूथ पेस्ट रहे हमारा, बिल्कुल हलवा जैसे। अभी आप देख सकते हैं स्पैचुला से मैं आपको गिरा के दिखा रही हूँ, नहीं गिर रहा है। तो अब इस स्टेज पे हम रोक देंगे इसे पकाना, क्योंकि हमारा ये जो पेस्ट है बिल्कुल रेडी है हमारी सब्ज़ी बनाने के लिए। चलते हैं आगे। अब इसके आगे क्या करना है वो आप देखते रहिए, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। ये देखिए आप अब एक थाली लेंगे या फिर आप कुछ भी बोर्ड यूज़ कर सकते हैं, वुडन बोर्ड, आप चाहें तो चॉपिंग बोर्ड पर भी इसे काम, इस काम को कर सकते हैं। बेटर होगा कि आप एक बड़ी सी थाली ले लीजिए और उस पर ग्रीसिंग कर लीजिए। थोड़ा सा सरसों का तेल या फिर रिफाइन ऑयल आप जो भी यूज़ करते हो, या मूंगफली का तेल, ये ऐसे अच्छी तरह से थाली पर तेल लगा दीजिए और कढ़ाई के जितना भी पेस्ट है वो हम इस पर ट्रांसफ़र कर देंगे। गरम में ही कर दीजिए क्योंकि वो बाद में जम जाएगा, बिल्कुल भी टाइम मत दीजिए उसे, नहीं तो जम जाता है तुरंत ही। तो जैसे ही गरम ही हो तो आप इस पर इसे ट्रांसफ़र कर दीजिए और फिर स्पैचुला की हेल्प से इसे ऐसे रफली थोड़ा फैला दीजिए, क्योंकि आप तुरंत अभी हाथ से छू नहीं सकते। थोड़ा सा स्पैचुला पे तेल लगा लीजिए अगर वो चिपक रहा है तो। थोड़ा स्टिक होता है क्योंकि ये चने की दाल है, besan है, तो स्टिक होता ही है, चिपकता है। ये देखिए तेल जैसे ही लगाया मैंने वो अच्छे से, अब देखिए हाथों पे मैंने थोड़ा सा तेल लगाया क्योंकि ये स्प्रेड करने के बाद ठंडा हो चुका है। फ़ैन के नीचे आप चाहे तो इसे रख के इस तरह से फैला सकते हैं अपने हाथों से। ये जो किनारे में फटता है उसको आप हाथ से चिपका दीजिए और बिल्कुल ही प्रेस कर कर के आप इसे बिल्कुल सभी तरफ से एक जैसा बना दीजिए। कहीं से मोटा पतला ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक जैसा इवन सामान बनाइए सभी तरफ से। अब ये देखिए ये ठंडा हो चुका है, तभी मैं अपने हाथों से छू पा रही हूँ अच्छे से। अब हम इसे पीस पीस में कटिंग कर लेंगे। पहले तो ये देखिए इस तरह से लंबे लंबे काट लेंगे। आप चाहे तो इसे आराम से वो स्टील वाली स्पैचुला से भी काट सकते हैं और अपने मन चाहे शेप भी दे सकते हैं, डायमंड शेप भी दे सकते हैं। मैं इसे स्क्वायर शेप में काट रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ काटने का काम कंप्लीट हो चुका है। मैं बहुत ही आसानी से इसे अपने हाथों में ले सकती हूँ, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। बिल्कुल अलग-अलग हमारा ये स्क्वायर शेप का बर्फ़ी जो है वो रेडी हो चुका है। चने की दाल जो हमने पेस्ट बनाया था उससे ये देखिए कितना बड़ी बढ़िया बर्फ़ी रेडी हुआ है हमारी सब्ज़ी के लिए। चलते हैं आगे, अभी तो एक ही स्टेप हुआ है। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे काफ़ी सारा तेल, क्योंकि ये फ्राई करना है हमें। ये जो हमने अभी बर्फ़ी बनाया है हम उसे पहले फ्राई कर लेंगे। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाता है उसमें हम इन बर्फ़ी को डाल देंगे। फ्रेंड्स इस टाइम पे आप गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखिए, वरना सडनली जो तेल है वो ठंडा हो जाएगा। आप जितना इसमें आता है तेल के हिसाब से आप उतने सारे इसमें बर्फ़ी ये डाल सकते हैं। और एक बार आप इसके कढ़ाई के हैंडल को पकड़ के इसे अच्छे से हिला दीजिए, क्योंकि अगर आप इस टाइम पे चम्मच या स्पैचुला यूज़ करेंगे तो ये टूट सकता है, काफ़ी सॉफ्ट रहता है इस टाइम पे। चार से पाँच मिनट में आप देखेंगे कि इस तरह से गोल्डन रेडी हो जाता है। देखिए गोल्डन ब्राउन जब होगा तो वो बिल्कुल सूखा जैसा आपको खुद ही फील होगा जब आप बनाएंगे। तो आप इस टाइम पे स्पैचुला यूज़ कर सकते हैं इसे हिलाने के लिए, लेकिन शुरुआत में आप बिल्कुल भी चम्मच यूज़ मत कीजिएगा, वरना ये बिल्कुल टूट जाएंगे और चिपकता है फिर कढ़ाई पे। तो ये देखिए जब आप तेल में डाल के चार से पाँच मिनट हो जाए, गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसके बाद ही आप स्पैचुला यूज़ करिए फ्रेंड्स, तभी ये बढ़िया से रेडी होगा। ये देखिए एक एक पीस बिल्कुल सेपरेट है। तो ये इसे पकाने में थोड़ा टाइम लगता है, ये टाइम टेकिंग है, बट बहुत ही बढ़िया लगता है। अब ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक प्लेट में निकाल के तेल से। ये देखिए फ्रेंड्स फ्राई होने के बाद कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में बहुत अच्छा लगता है ये सूखा वाला भी। चलते हैं आगे। कढ़ाई में तेल गरम है जिसमें हमने फ्राई किया था, उसी तेल को यूज़ कर रही हूँ मैं। इसमें एक लाल मिर्च मैंने डाला है, आप चाहें तो दो भी डाल सकते हैं, जितना स्पाइसी चाहिए। उसके बाद आधा छोटा चम्मच या एक चौथाई चम्मच सरसों का दाना और उतना ही जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच या फिर आधा छोटा चम्मच।
तड़का को हम रेडी होने देंगे। जैसे ही सरसों जीरा अच्छे से चटक जाए, इसमें हम डालेंगे दो से तीन कटे हुए प्याज। प्याज को आप बारीक काट लीजिए या आप चाहें तो लंबा लंबा भी काट सकते हैं प्याज को, लेकिन दो से तीन आप प्याज इसमें डालिए काट कर। इसे हमें अच्छी तरह से फ्राई करना है। प्याज को लो या मीडियम फ्लेम पर पकने दीजिए, तब तक तैयारी करते हैं हम आगे मसालों की। अब एक ग्राइंडर जार लेंगे, उसमें यहाँ हम डालेंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च आप एक से दो यूज़ कर सकते हैं, जितना आपको स्पाइसी चाहिए उसके अकॉर्डिंग। दस से बारह हम लहसुन यूज़ करेंगे, आप चाहें तो और भी ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो। एक छोटा प्याज मैंने डाला है इसमें चॉप करके, उसे भी हमें पीसना है मसालों के साथ ही। अब ये देखिए गरम मसाला मैंने एक चम्मच भर के डाला है बिल्कुल। उसके अलावा मैं एक चम्मच और गरम मसाला बिल्कुल भर के डाल रही हूँ। तो आप कोई भी सब्ज़ी मसाला या रेडीमेड मार्केट से गरम मसाला यूज़ करते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। एक से डेढ़ इंच मैंने अदरक का टुकड़ा डाला है, एक छोटा चम्मच साबुत धनिया, एक छोटा चम्मच जीरा, ये नॉर्मल जीरा है, शाही जीरा जीरा नहीं है, आप वो भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद इसे हम महीन पीस लेंगे, बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये देखिए मसाला जो है वो पीस कर रेडी हो चुका है हमारा। देखिए बारीक मसाला मैंने पीस लिया है। अब ये देखिए प्याज जो है वो भी पक रहा है हमारा अच्छे से, ये भी पक चुका है, इसका कच्चापन जो है वो निकल चुका है। बहुत ज़्यादा इसे ब्राउन नहीं करना है, पिंकिश रखेंगे। उसके बाद ये जो हमने मसाला रेडी किया है उसको हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। मसाला और प्याज दोनों को अब अच्छी तरह से हम फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर आप इसे भूनते रहिए। जितना आप मसाले को भूनेंगे उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, उसका कच्चापन निकल जाता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ मैं हल्दी। फ्रेंड्स हल्दी डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं तीन कटे हुए टमाटर। ये देखिए बिल्कुल लाल टमाटर है, तीन टमाटर मैंने यूज़ किया है काट कर यहाँ पर। तो टमाटर को भी मसालों के साथ अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और फाइनली हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ढक कर हम इसे फाइनली पकने के लिए छोड़ देंगे। पूरे चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पर इसे हम पकाएंगे। पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं, मैंने इसे लो फ्लेम पर पकने दिया है। ये देखिए अभी भी मसाले बहुत अच्छी तरह से पके नहीं हैं, ऑयल बाहर नहीं आ रहा है। तो इसे हम फिर से एक बार चला लेंगे और वापस इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स टोटल दस मिनट मैंने मसालों को पकाया है। तेल अब थोड़ा थोड़ा बाहर आ रहा है मसालों से। अभी भी ओपन करने के बाद ढक्कन हटाकर एक से दो मिनट हम इसे हाई या फिर मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए मसालों को हम भून लेंगे।
तो फ्रेंड्स, मसाला बिल्कुल रेडी है। तो अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी मैंने ये जो जार है ना उसको ही खंगाल कर डाला है क्योंकि उसमें मसाले थे। हम दो से ढाई गिलास पानी इसमें डालेंगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पानी हमें डालना है। अब ढक कर इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि इसमें एक अच्छी सी बॉयल ना आ जाए। अभी आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से बिल्कुल बॉयल हो रहा है। तो अब इसमें एक उबाल आने के बाद फाइनली इसमें जो हमने फ्राई कर कर ये रखा हुआ है ना बर्फ़ी जो है चने की दाल वाली, तो अब फाइनली इसे हम ग्रेवी में डाल देंगे। तो एक बार हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में डालने के बाद और दो से तीन मिनट तक मीडियम या हाई फ्लेम पर पकने देंगे। लास्ट में हम इसमें डाल देंगे कटे हुए धनिया के पत्ते और तब हमारा ये चने की दाल वाली जो सब्ज़ी है वो रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताइए। मेरी और भी रेसिपीज़ को देखने के लिए स्क्रीन के एंड में आ रहे वीडियोज़ को क्लिक कर लीजिए और देखिए मेरी और भी रेसिपीज़ को। तो मिलते हैं नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।